बात करेंगे राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा की, जिसकी Madhya Pradesh में एंट्री हो चुकी है। बोदरली गांव राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पहुंची थी और यहां से अब ये यात्रा रवाना हो रही है। बता दें कि राहुल गांधी का आज भव्य स्वागत किया गया। वहीं ये भी खबरें हैं कि अब उनकी बहन प्रियंका गांधी भी इस यात्रा से जुड़ने वाली हैं। शाम को इस यात्रा में प्रियंका गांधी भी शामिल होगी। उनके साथ उनके पति और बेटे भी मौजूद रहेंगे। बता दें कि Madhya Pradesh में राहुल गांधी की सुरक्षा को लेकर पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। थ्री लेयर की सिक्योरिटी में राहुल गांधी की ये यात्रा चलेगी। ड्रोन और सर्विलेंस कैमरे से नजर रखी जाएगी। वहीं बता दें कि फर्स्ट लेयर में पुलिस जवान रस्सी का घेरा लेकर चलेंगे। स्थानीय पुलिस, एसएएफ, सीआरपीएफ की बटालियन भी तैनात रहेगी। थ्री लेयर सुरक्षा व्यवस्था में 500 से ज्यादा जवानों को तैनात किया गया है। किसी भी प्रकार की कोई भी चूक इस यात्रा में नहीं चाहती है कांग्रेस और ऐसे में प्रशासन की ओर से भी पुख्ता इंतजाम सुरक्षा के किए गए हैं। बता दें कि आज इस यात्रा की शुरुआत हो चुकी है Madhya Pradesh में। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, बोदरली गांव से ये तस्वीरें आ रही हैं। और इस गांव की अगर हम बात करें तो मानो एक त्योहार हो, पूरे गांव को सजाया गया। गांव वासियों ने अपने द्वार पर तोरण लगाए राहुल गांधी के स्वागत के लिए। तो कांग्रेस के तमाम दिग्गज नेताओं ने मंच पर राहुल गांधी के साथ आज इस यात्रा को सफल बनाने का संकल्प लिया और अब यह यात्रा शुरू हो चुकी है। तो अलग-अलग राज्यों से होती हुई ये यात्रा अब Madhya Pradesh में शुरू हो चुकी है। वहीं दक्षिण भारत के मुकाबले अब उत्तर भारत और खास करके जो हिंदू पट्टी वाले राज्य हैं, ये राज्य कांग्रेस के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। और ऐसे में राहुल गांधी की इस यात्रा के जो लक्ष्य हैं उनको एक बार फिर राहुल गांधी ने आज के संबोधन में इंगित किया और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि इस यात्रा का जो लक्ष्य है उसे हम Madhya Pradesh के साथ-साथ देश भर में पूरा करेंगे। कश्मीर तक ये यात्रा जाएगी, श्रीनगर में इस यात्रा का समापन होना है। और ऐसे में तस्वीरें आप देख सकते हैं, आज जब मंच पर राहुल गांधी पहुंचे थे उस दौरान तिरंगा फहराया गया। पीसीसी चीफ कमलनाथ, मंत्री गोविंद सिंह, नेता प्रतिपक्ष यहां पर नजर आ रहे हैं आपको तस्वीरों में। तो देखिए आज इस यात्रा में प्रियंका गांधी भी पहुंचने वाली हैं। शाम को इस यात्रा में वे भी हिस्सा लेंगी। कुल मिलाकर देखा जाए तो राहुल गांधी की Madhya Pradesh में यह यात्रा छह जिलों से गुजरेगी, जिसमें बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, इंदौर, उज्जैन और आगर मालवा के रास्ते यह यात्रा राजस्थान में एंट्री लेगी।
चलिए अब रुक कर लेते हैं हमारे संवाददाता पीयूष का, लगातार लाइव तस्वीरें हम तक पहुंचा रहे हैं। पीयूष, जिस तरह से इस यात्रा की भव्य शुरुआत हुई है, फिलहाल ये यात्रा कहां पर पहुंची है, क्या कुछ शेड्यूल अब रीशेड्यूल किया गया है, क्योंकि आधे घंटे लेट ये यात्रा हो गई थी।
देखिए, बिल्कुल यात्रा का आगाज हो चुका है। Madhya Pradesh में जो है भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत हो गई है और साफ तौर पर राहुल गांधी ने यहाँ पर सबसे पहले जनता को संबोधित किया। पहले आपको हम तस्वीरें दिखाते हैं किस तरीके से जो तमाम कांग्रेस के नेता है वो इस भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुए और आप ये देखिए किस तरीके से यहाँ पर उत्साह है और खास तौर पर जो युवक कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं उनमें भी खासा उत्साह यहाँ पर देखा जा सकता है। दूसरी तरफ आपने कहा है कि किस तरीके का अपडेट है, तो बोदरली गाँव से ये शुरुआत हो चुकी है। फिलहाल बोदरली गांव का ही ये हिस्सा है जहां से यात्रा निकल रही है और इस यात्रा के ठीक आगे राहुल गांधी हैं जो तमाम कांग्रेस के बड़े लीडर्स के साथ में यहाँ पर शामिल है और उनके पीछे ये काफिला है। और आप देखें तिरंगा जो है झंडा वो भी यहाँ पर साफ तौर पर आप देख सकते हैं। और शेड्यूल की अगर बात करें तो यहाँ पर आ, आ, जो बुरहानपुर है वहीं से ठीक 10 किलोमीटर जो एक स्कूल है प्राइवेट स्कूल, वहीं पर ये यात्रा पहुंचेगी। और आप देखें किस तरीके से यहाँ पर उत्साह है और ख़ास तौर पर आ, एक आ, अलग तरीके का माहौल साफ तौर पर Madhya Pradesh में दिखाई देता है। और आप यहाँ पर देखें किस तरीके से भारत जोड़ो जो यात्री हैं वो फिलहाल इस यात्रा में शामिल है। आप पीछे तक तस्वीरें देखें तो बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग मौजूद हैं। और इसके साथ में सीधे तौर पर आज जिस तरीके से पूर्व सीएम और पीसीसी चीफ कमलनाथ ने यहाँ पर कहा है कि अब तक यात्रा का पड़ाव जहां जहां से होकर गुजरा है, चाहे वो दक्षिण भारत हो, महाराष्ट्र हो, लेकिन Madhya Pradesh में इस यात्रा का ऐतिहासिक स्वागत किया जाएगा। उसी उम्मीद के साथ में कहीं कहीं यहाँ पर ये तमाम जो कांग्रेस के नेता हैं वो यहाँ पर फिलहाल जो है वो मौजूद हैं। तो ये एक फिलहाल बड़ा अपडेट है, लेकिन उसके साथ में राहुल गांधी काफ़ी कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। Madhya Pradesh में जिस तरीके से तमाम जो कांग्रेस के नेता हैं उन्होंने इस यात्रा का स्वागत किया, उसके बाद में और साफ तौर पर जिस तरीके से उनका ये भी कहना है कि महाराष्ट्र में जो यात्रा थी उसे ए ग्रेड यहाँ पर उन्होंने सीधे तौर पर अंक दिए हैं, लेकिन Madhya Pradesh में इससे बेहतर कहीं ना कहीं स्वागत होगा, इस बात की उम्मीदें की जा सकती है। जी
बिल्कुल पीयूष, तस्वीरों में हमने देखा जिस तरह से एक काफिला की तरह इस यात्रा को आगे बढ़ाया गया। पहले आगे राहुल गांधी चल रहे हैं, पीछे ये काफिला चल रहा है। फिलहाल ये यात्रा जहां पर हॉल्ट लेगी, क्या वहां पर कोई आम सभा भी होनी है? जनता को फिर राहुल गांधी संबोधित करेंगे या रेस्ट के बाद एक बार फिर इस यात्रा में पदयात्रा को शुरू किया जाएगा?
देखिए, तकरीबन 10 बजे कहीं ना कहीं यहाँ पर इस यात्रा का रेस्ट होना था, लेकिन अब चूंकि यहाँ पर बदलाव हुआ है, राहुल गांधी आधे घंटे लेट हुए हैं, उसी के चलते कहीं ना कहीं यहाँ पर बदलाव किया गया है। अब कहा जा सकता है 11 बजे इस यात्रा का रेस्ट होगा और तीन बजे ये यात्रा फिर से शुरू होगी। लेकिन इस दौरान राहुल गांधी तमाम जो कांग्रेस के नेता हैं उनसे मुलाकात करेंगे, जो प्रबुद्ध जन हैं उनसे मुलाकात होगी और शाम को आज यहाँ पर बुरहानपुर में उनकी सभा होगी और उसी सभा में ये कहा जा सकता है कि प्रियंका गांधी के शामिल होने की भी उम्मीदें हैं, क्योंकि वे बाई रोड पहले जो है वो इंदौर से सीधे तौर पर बुरहानपुर आने वाली थी, लेकिन अब कहा जा रहा है कि उनकी व्यवस्थाओं में भी कुछ बदलाव हुआ है। यानी कि आज देर शाम को प्रियंका गांधी इस यात्रा में शामिल होंगी और शाम को बुरहानपुर में ही राहुल गांधी एक सभा को संबोधित करेंगे और उससे ठीक आगे झीरी गांव में आज उनका रात्रि विश्राम होगा और यहीं से कल बोरगांव से इस यात्रा का दूसरा दिन Madhya Pradesh में शुरू होगा। जी
बिल्कुल पीयूष, अगर सुरक्षा व्यवस्था की हम बात करें, थ्री लेयर सुरक्षा राहुल गांधी को दी जा रही है और इस पूरी यात्रा को दी जा रही है। पहले भी खबरें आई थी जिस तरह से इंदौर में ब्लास्ट और ऐसी तमाम खबरें जो आई थी, उस पर अब देखा जा रहा है कि सुरक्षा व्यवस्था को लेकर प्रशासन ने भी यहां पर सहायता की है और कांग्रेस के लिए हम देख रहे हैं स्थानीय पुलिस, एसएएफ, सीआरपीएफ के जवानों को भी तैनात किया गया है। फिलहाल आप वहां पर मौके पर मौजूद हैं, किस तरह से सुरक्षा व्यवस्था को देख पा रहे हैं, कितने जवान इस यात्रा के दौरान साथ में चल रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल जाहिर सी बात है कि जिस तरीके से लगातार इस यात्रा को लेकर, सुरक्षा को लेकर जिस तरह से सवाल खड़े हुए थे, उसके बाद में Madhya Pradesh पुलिस ने खास तौर पर खासी तैयारियां की है। और तैयारियों के लिहाज से बात करें तो जो पुलिस के आला अधिकारी हैं उन्होंने भी यहाँ पर मोर्चा संभाला है और उसके बाद में चप्पे चप्पे पर जो पुलिस बल है उसे भी तैनात किया गया है। उसके अलावा सीसीटीवी कैमरे और ड्रोन की मदद से भी कहा जा सकता है कि इस यात्रा में पूरी तरीके से जो है वो सुरक्षा व्यवस्थाओं को माकूल किया गया है। जिस तरह से हमने पहले भी देखा था कि गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा का बयान आया था कि किसी भी तरह की कोई परेशानी यहाँ पर इस यात्रा के दौरान नहीं होगी, सुरक्षा के माकूल बंदोबस्त रहेंगे, उसी तरह की व्यवस्था कहीं ना कहीं यहाँ पर साफ तौर पर देखी जा सकती है। और इसी तरीके के इंतजाम है, थ्री लेयर सुरक्षा के साथ में कहीं ना कहीं यहाँ पर राहुल गांधी ऐसा की सिक्योरिटी को यहाँ पर पूरी तरीके से यहाँ बंदोबस्त किए गए हैं। जी
पीयूष, हमने मंच की तस्वीरें देखी थी, उसमें तमाम दिग्गज नेता कांग्रेस के नजर आ रहे थे और इन तैयारियों को हमने जब देखा था, जब इस भारत जोड़ो यात्रा की तैयारी Madhya Pradesh में चल रही थी, उस दौरान भी एकजुट होकर इन नेताओं ने, बड़े दिग्गज नेताओं ने यहाँ पर तैयारियों का भी जायजा लिया। लगातार वो देखते रहे कि किस तरह से तैयारियां, एकदम चाक चौबंद व्यवस्था वो देख रहे थे। फिलहाल इस यात्रा के दौरान कौन से वो दिग्गज नेता हैं कांग्रेस के जो शामिल हो सकते हैं? Madhya Pradesh के अलावा क्या दूसरे राज्यों से भी नेता यहाँ पर आएंगे?
देखिए, बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण ये सवाल है और चूंकि Madhya Pradesh में जिस तरीके से यहाँ पर कांग्रेस की स्थिति है, यानी कि संगठन कांग्रेस का काम कर रहा है, कमलनाथ लगातार कहते हैं कि कांग्रेस यहाँ पर लगातार संगठन को और मजबूत करने की कोशिश कर रही है, उस लिहाज से ये राज्य कांग्रेस के लिहाज से कहा जा सकता है काफ़ी महत्वपूर्ण है। सचिन पायलट जो कांग्रेस के दिग्गज नेता है, कहा यह जा रहा है कि बुरहानपुर के आगे जब ये कारवां बढ़ेगा उस वक्त सचिन पायलट भी कहीं ना कहीं इस यात्रा का हिस्सा हो सकते हैं। Chhattisgarh में चूंकि यहाँ पर कांग्रेस की सरकार है, दिग्गज वहां पर नेता है, कई ऐसे मंत्री हैं जो इस यात्रा में शिरकत करेंगे। इसके अलावा Madhya Pradesh के ही आला नेताओं की बात करूं तो सुरेश पचौरी हैं, दिग्विजय सिंह है, इसके अलावा जो पूर्व मंत्री हैं सज्जन सिंह वर्मा है, अरुण यादव हैं, सचिन यादव हैं, ये तमाम नेता भी फिलहाल यहाँ पर इस यात्रा का हिस्सा बन चुके हैं। तो ये कांग्रेस एक मैसेज भी देने की कोशिश कर रही है कि कहीं ना कहीं यहाँ पर Madhya Pradesh में जो यात्रा होगी उसमें तमाम जो ऐसे चेहरे हैं, कांग्रेस के तमाम बड़े जो दिग्गज चेहरे हैं वो एकजुट हैं और पूरी ताकत यहाँ पर इस यात्रा के जरिए भी पूर्व सीएम और पीसीसी चीफ कमलनाथ दिखाने की कोशिश भी करेंगे। जी।
बिल्कुल सही कहा पीयूष आपने, एकजुटता का संदेश पहले भी कांग्रेस की ओर से दिया जा चुका है। Madhya Pradesh के तमाम दिग्गज नेता जब राहुल गांधी से महाराष्ट्र में बैठक के लिए मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे और ऐसे में अब हम देख पा रहे हैं कि कांग्रेस ने इस यात्रा के लिए तैयारियां भी भरपूर की थी और इस यात्रा में दिग्गज नेता भी लगातार हमें नजर आएंगे, क्योंकि कांग्रेस एक एजेंडे के साथ इस यात्रा को पूरे देश में चला रही है। फिलहाल बहुत धन्यवाद आपका तमाम बातचीत के लिए। तो बोदरली गांव से आज इस यात्रा की शुरुआत हो चुकी है, तस्वीरें हमने दिखाई हैं। राहुल गांधी अपनी यात्रा लेकर Madhya Pradesh में निकल पड़े हैं।
यात्रा के पीछे दो तीन लक्ष्य। सबसे पहला, जो नफरत, हिंसा और डर हिंदुस्तान में फैलाया जा रहा है, उसके खिलाफ ये यात्रा है। किनके दिल में डर? युवाओं के दिल में। कैसे? बेरोजगारी दिलवाकर। जो हमारे उत्पादक हैं, जो किसान हैं, उनके दिल में डर कैसे? सही दाम ना देकर, बीमा का पैसा ना देकर, कर्जा माफ ना कर कर। मजदूरों के दिल में डर कैसे? मनरेगा को ना चलाकर। तो ये पहले डर फैलाते हैं और फिर जब डर अच्छी तरह फैल जाता है, फिर उसको वो हिंसा में बदल देते हैं। ये यात्रा हमने कन्याकुमारी में शुरू की थी और जब हमने शुरू की तो विपक्ष के लोगों ने कहा था कि हिंदुस्तान 3600 किलोमीटर लंबा है और ये पैदल किया नहीं जा सकता। और अब हम Madhya Pradesh में आए हैं, 370 किलोमीटर यहां चलेंगे और ये यात्रा, ये जो हमारा तिरंगा है, इसको श्रीनगर में लहराएंगे और उसको, उसको कोई नहीं रोक सकता। ये, ये तिरंगा जाएगा, श्रीनगर जाएगा और वहां पे इस तिरंगे को हम लहराएंगे।